Students, how are you? I hope you are fit and fine. Students, today in this video I will discuss division of polynomials to binomials by the use of traditional method. So student, without wasting time, let's start now. कर लेते हैं कि किसी भी पॉलिनोमियल्स में मोनोमियल्स का Divide कैसे किया जाएगा। ये हमारा पॉलिनोमियल्स है two x power five minus three x power four plus x power three minus two x power two plus five x plus three. ये हमारा पॉलिनोमियल्स है। इस पॉलिनोमियल्स में आपको Divide करना है एक्स पावर टू का, ठीक है। तो कैसे करेंगे इस प्रक्रिया को मैं आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। इसको बोलते हैं Traditional मेथड, ठीक है। Traditional मेथड या आप Traditional प्रोसेस भी उसको बोल सकते हैं। ये बात ये ध्यान रखना है कि यहाँ पे जो पॉलिनोमियल्स हो गए इसकी जो Variable की पावर होगी वो डिसेंडिंग ऑर्डर में होनी चाहिए। इसके बाद में यहाँ की भी Variable की जो पावर होगी वो भी डिसेंडिंग ऑर्डर में ही होनी चाहिए। इसके बाद हम क्या करते हैं, टेबल पढ़ते हैं। किसका टेबल पढ़ते हैं, जो यहाँ पे हमको वैल्यू दी रहती है इसका हम टेबल पढ़ते हैं। इसका टेबल एक्स स्क्वायर का हमको टेबल कितनी बार पढ़ना है कि हमारा क्या जाना चाहिए, two x power five. X square में क्या मल्टीप्लाई कर दिया जाए कि हमको टू एक्स पावर फाइव आ जाए। हम क्या मल्टीप्लाई करें कि हमारा ये आ जाए। तो इसका ना आप डायरेक्ट इसमें Divide कर देंगे तो आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे हम क्या मल्टीप्लाई करें। देखिए यहाँ पे हमें एक्स स्क्वायर, तो देखिए एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर मतलब दो बार कट जाएगा तो क्या बचा, टू एक्स पावर थ्री बच जाएगा, ठीक है। यानी कि अब आपको समझ में आ गया है कि यहाँ पे क्या मल्टीप्लाई किया जाए। यहाँ पे हमको मल्टीप्लाई करना भैया, तो टू एक्स पावर थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आ जाएगा टू एक्स पावर फाइव। देखिए कैसे, टू यहाँ पे कुछ नहीं है तो क्या है, वन है, टू वन जा टू, एक्स पावर टू है, एक्स पावर थ्री है। सेम Variable में पावर को ऐड कर दिया जाता है मल्टीप्लाई के रूल में। यहाँ मल्टीप्लाई है, सेम Variable है तो थ्री और टू को ऐड कर दिया जाए, कितना जाएगा, फाइव आ गया। इसमें हम क्या मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो टू एक्स पावर थ्री का हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं, यानी कि टू एक्स पावर थ्री का मल्टीप्लाई कर रहे हैं, यानी कि इसका यहाँ पर जो रहता है उसका हम टेबल पढ़ते हैं। टेबल हमने कितनी बार पढ़ा, टू एक्स पावर थ्री बार टेबल पढ़ा, तो क्या आ गया, टू एक्स पावर फाइव ये आ गया। इसके बाद हमें क्या करना रहता है, टेबल पढ़ने के बाद ट्वेंटी सेवन में Divide किया था आपने फाइव का, तो कितना आया, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। टेबल पढ़ा कितनी बार, फाइव बार। हमने भी एक्स स्क्वायर का टेबल कितनी बार पढ़ा, टू एक्स पावर थ्री बार पढ़ा, ठीक है। तो जब हमने टेबल उतनी बार पढ़ा तो जो आता है इसके बाद क्या करते हैं, आप माइनस करते हैं ना, माइनस किया तो यहाँ पे टू आ गया और यहाँ माइनस किया तो कितना आ गया, जीरो आ गया। तो इसी प्रकार से यहाँ पे भी आपको माइनस करना है। अब देखिए जब आप माइनस करने जाएंगे टू एक्स पावर फाइव और टू एक्स पावर फाइव, ये प्लस का है और ये माइनस का, प्लस माइनस क्या होता है, माइनस होता है, यानी कि सेम Variable है और सेम पावर है, तो माइनस होकर कितना हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इसी प्रकार से यहाँ माइनस होकर हमारे जीरो हो गया। अब बचा हुआ क्या टर्म का होता है, जो अगली संख्या होता है उसको हम उतार लेते हैं, जो नेक्स्ट संख्या होता है उसको उतार लेते हैं। यहाँ पे संख्या नहीं है बट हमारे पास ये बहुत सारी संख्या है, इसको हम वन बाय वन कॉपी कर रहे हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री एक्स पावर फोर बचा है, तो यहाँ पे three x power four. आप चाहे तो पूरे संख्या उतार सकते हैं, नहीं तो अभी हम एक एक लेके चलेंगे। यहाँ पे एक टर्म है ना तो एक ही उतारेंगे, अगर यहाँ पे दो टर्म होता है तो हम दो दो लेके उतारते हैं, ये अगर तीन टर्म होता है तीन तीन उतार लेके चलते हैं, ठीक है। जैसे जरूरत पड़ेगी आप चाहे तो पूरा भी उतार सकते हैं। स्क्वायर का टेबल पढ़ना है, इतनी बार टेबल पढ़ना है कि हमारा minus three x power four आना जाना चाहिए। देखिए अब एक्स स्क्वायर टू का हमें टेबल पढ़ना कितनी बार है, हम कितनी बार टेबल पढ़ें कि हमें आ जाना चाहिए minus three x power four आ जाना चाहिए। थ्री एक्स पावर फोर में डायरेक्ट डिवाइड कर देंगे एक्स स्क्वायर का, जैसे हम इसका डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा minus three x power two, यानी कि हमें इसमें क्या मल्टीप्लाई कर दें, minus three x power two का अगर आप मल्टीप्लाई कर देते हैं तो आपकी ये वैल्यू आ जाएगी। देखिए यहाँ पे माइनस, यहाँ प्लस है, plus minus minus three one जा थ्री, इसके बाद में एक्स पावर टू है, एक्स पावर टू है तो मल्टीप्लाई में पावर ऐड हो जाता है, यानी कि आ गया minus three x power four, यानी कि आपको क्या है एक्स स्क्वायर का टेबल कितनी बार पढ़ना है, minus three x power two बार आपको टेबल पढ़ना है, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, minus three x power four आ जाएगा। देखिए यहाँ पर मैं आपको लिख के बता रहा हूँ, यानी कि आपको अब वापस से टेबल पढ़ना है एक्स पावर टू का कितनी बार, minus three x power two बार, तो क्या आ जाएगा minus three x power four आ जाएगा। इसको आप वापस आपको क्या करना है, घटाना है। जब आप सब्ट्रैक्ट करते हैं तो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपका साइन चेंज हो जाता है, यहाँ माइनस क्या हो जाएगा, अगर आपके यहाँ माइनस है तो यहाँ क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। कैसे होता है माइनस प्लस का समझेंगे। जैसे आपको बोला गया कि minus three x power four में आपको माइनस करना है minus minus three x power four का, ठीक है, आपको माइनस करना है minus three x power four का, तो क्या हो जाएगा थ्री एक्स पावर फोर, ये माइनस माइनस मल्टीप्लाई होकर क्या हो जाएगा, bracket is a type of multiplication, तो माइनस माइनस क्या मल्टीप्लाई होता है कितना हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो plus three x power four, यानी कि जब minus plus same variable same power है तो क्या है घट के कितना हो गया, जीरो हो गया, ठीक है। इसी प्रकार से यहाँ पे भी देखेंगे, ये साइन यहाँ प्लस का कैसे हो गया, देखिए यहाँ माइनस माइनस मल्टीप्लाई होकर प्लस हो जाता है, इसी इसीलिए जब हम माइनस करते हैं, अगर यहाँ माइनस का साइन है तो क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाता है, अगर यहाँ प्लस का साइन होता है तो यहाँ हम माइनस लिख देते हैं। जैसे कि यहाँ पे क्या था, यहाँ पे साइन प्लस का था, प्लस का साइन था, पर हम माइनस करने गए जब तो ये साइन चेंज होकर क्या हो गया, इसका माइनस हो गया, तो यहाँ प्लस था, प्लस माइनस से ये तब कैंसिल आउट हुआ था, ठीक है। इस बात को आपको समझ के चलना है, ठीक है। जब यहाँ पे दो ब्रैकेट्स का भी होगा तो वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा, बट अभी आप यहाँ पे वन टर्म का आप समझ के चलिए, ठीक है। तो ये कट हो गया, कितना हो गया, जीरो हो गया। अब अगले वाली संख्या क्या बची है, एक्स पावर थ्री। अब हमें एक्स पावर थ्री आना है कि अब हमें इसमें एक्स स्क्वायर में क्या मल्टीप्लाई करें कि हमारी एक्स पावर थ्री आ जाए, तो आप बोलेंगे कि क्या करेंगे, एक्स पावर थ्री में डिवाइड कर देंगे एक्स पावर टू का, तो क्या हो जाएगा एक्स, यानी कि आप डायरेक्ट अगर आपका एक्स बार टेबल पढ़ते हैं, एक्स स्क्वायर का टेबल अगर एक्स बार पढ़ते हैं तो क्या हो जाएगा, एक्स पावर थ्री आ जाएगा और साथ में प्लस आ जाएगा। अब आप माइनस करेंगे तो साइन चेंज हो जाएगा, तो ये कट के कितना हो गया, जीरो हो गया। तो अगली संख्या क्या बचे हमारा, minus two x power two, ठीक है। अब यहाँ पे अब हमें क्या करना है, अब हमको वापस से टेबल पढ़ना है, एक्स स्क्वायर का कितनी बार टेबल पढ़े कि हमारा टू एक्स पावर टू आ जाए, तो देखिए minus two x power two लाना है हमें, तो इसमें हमें डिवाइड करना पड़ेगा भैया जो जिसका टेबल पढ़ना है, तो ठीक है, किसका टेबल पढ़ना है, एक्स स्क्वायर का, तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया माइनस टू, यानी कि एक्स स्क्वायर का आप टेबल पढ़ना माइनस टू टाइम, तो कितना आ जाएगा, तो देखिए यहाँ पे आ जाएगा आपका minus two x power two, और साथ में जब माइनस करने जाएंगे तो ये साइन चेंज होकर प्लस का हो जाएगा, तो ये प्लस, ये प्लस, ये माइनस, प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस घट जाएगा, सेम Variable सेम पावर है तो ये हो जाएगा जीरो, ठीक है। नेक्स्ट वाली जो संख्या उसको उतारेंगे तो कितना हो जाएगा, फाइव एक्स। अब आप यहाँ पे ये देखेंगे, इस यहाँ पे एक्स पावर कितना है, यहाँ पे एक्स पावर वन है और यहाँ पे एक्स पावर कितना है, टू है। जब यहाँ पे पावर ज़्यादा हो और यहाँ पे पावर कम आ जाए संख्या उतारने के बाद, तब इसके बाद में हमारी प्रक्रिया ख़त्म हो जाती है। इसके बाद हम इसको नहीं सोल्व कर सकते हैं। तो हमारा रिमाइंडर क्या हो जाएगा, तो बचा हुआ रिमाइंडर चीज़ें क्या हो जाएगी, बची हुई वैल्यू कौन कौन सी है, इसको भी उतारेंगे, अगली संख्या भी उतारेंगे। अब देखेंगे फाइव एक्स हो गया और प्लस थ्री भी था, इसको भी लिख लिए। अब ये हमारा रिमाइंडर हो जाएगा, क्यों, क्योंकि अब हम इसका अगर टेबल अगर आप पढ़ने जाएंगे तो ये वैल्यू आने लग जाएगी, वन बाय एक्स आने लग जाएगी, ठीक है। ये रिमाइंडर हो गया और ये क्वोशेंट हो गया और साथ में ये डिविजर हो गया और ये डिविडेंड हो गया, ठीक है। ये डिविडेंड हो गया और ये डिविजर हो गया और ये क्वोशेंट हो गया और रिमाइंडर हो गया, ठीक है। अगर आपको चेक करना है आपका आंसर सही है या गलत है तो आप इसको भी चेक कर सकते हैं, इसमें आपका मार्क्स कटते नहीं है। इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपको वेरीफाई करके बता देता हूं कि आपने जो ये प्रक्रिया किया है ये गलत है या सही है, आप कैसे वेरीफाई करेंगे, इस बात को आपको विशेष करके ध्यान रखना है। आप देखिए एक फार्मूला होता है, आप पढ़े होंगे, डिविडेंड बराबर क्या होता है, डिविडेंड, डिविडेंड बराबर होता है divisor, divisor into quotient, quotient plus remainder, ठीक है। ये आप फार्मूला पढ़े होंगे, ये क्या फार्मूला है, dividend equal to divisor into quotient plus remainder, यानी कि ये हमारा होता है डिविजर और ये होता है डिविडेंड और ये होता है क्वोशेंट, ठीक है, और ये होता है रिमाइंडर। यानी कि डिविडेंड अगर आपको ये लाना है, ये लाना है हमें, तो डिविडेंड लाना है तो उसमें आपको क्या करना पड़ेगा, डिविडेंड यानी कि हमको ये लाना है। देखिए ये हमें लाने के लिए क्या करना पड़ेगा, डिविज़र जो आया है, जो डिविज़र आया है, जो आपको डिविज़र क्या था, एक्स स्क्वायर था, इस एक्स स्क्वायर का आपको मल्टीप्लाई करना है क्वोशेंट में। आपको क्वोशेंट क्या आया है, two x power three minus three x power two plus x minus two, ये आया है। इसमें आपको रिमाइंडर जोड़ना है। रिमाइंडर कितना है आपका, five x, five x plus three, ये आपका रिमाइंडर है। अब देखिए इसको सोल्व करते हैं। इसको सोल्व करने पे हमारा आंसर कितना आना चाहिए भाई, इतना आना चाहिए। अगर ये आ जाता है तो आप कहेंगे कि आपका ये जो सॉल्यूशन है वो परफेक्ट सही है, ठीक है। नहीं तो आप बोलेंगे ये क्वेश्चन का आंसर गलत है, ये तरीका गलत है, ठीक है, अगर ऐसा नहीं हुआ तो। देखिए अब देखते हैं, एक्स का स्क्वायर का मल्टीप्लाई करेंगे इसमें तो कितना हो जाएगा, टू एक्स पावर फाइव। अब यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस माइनस क्या हो गया, माइनस थ्री।
एक्स पावर कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। अब इसका मल्टीप्लाई यहाँ करेंगे कितना हो जाएगा, प्लस एक्स पावर थ्री, इसका मल्टीप्लाई यहाँ करेंगे कितना हो जाएगा, minus two x power two. अब तो यहाँ पे मल्टीप्लाई पूरे में कर दिया, ठीक है, अभी ब्रैकेट बाहर था तो इसका मल्टीप्लाई पूरा हो गया, खत्म। तो बचा कितना, plus five x plus three, यानी कि आपका आंसर हो गया two x power five minus three x power four plus x power three minus two x power two plus five x plus three, ठीक है। यानी कि डिवीज़र में आपको क्वोशेंट का मल्टीप्लाई करना था और रिमाइंडर को ऐड करना था। डिवीज़र हमारा कितना था, एक्स स्क्वायर था, और क्वोशेंट कितना था, ये था, इसको लिखा, और साथ में आपको रिमाइंडर, रिमाइंडर हमको ये दे रखा था, रिमाइंडर हमारा ये आया था, इसमें प्लस कर दिया, सिंप्लीफाई किया तो हमारा आंसर आ गया ये। तो ये हमारा क्या है, डिविडेंड है, डिविडेंड। देखिए ये डिविडेंड आ गया, यानी कि ये हमारा पूरा क्या था, डिविडेंड था। देखिए मिलाइए, सही है गलत है, टू एक्स पावर फाइव सही है, minus three x power four सही है, प्लस एक्स पावर थ्री सही है, minus two x power two सही है, प्लस फाइव एक्स सही है, इसके बाद में प्लस थ्री भी, यानी कि आपने वेरीफाई भी कर लिया कि आपका आंसर सही है या गलत है। वेरीफाई कैसे किया गया कि ये डिविडेंड होता है, डिविडेंड क्या है, ये पूरा बड़ा वाला जो होता है डिविडेंड, यानी कि ये फार्मूला अगर आप हिंदी में लिखना चाह रहे हैं, थोड़ा मैं हिंदी में भी लिख देता हूँ, ये होता है भाज्य, ये होता है, इसको बोलते हैं भाज्य, भाज्य बराबर होता है भाजक, भाजक गुणते भागफल, भागफल, भागफल प्लस शेषफल, शेषफल, ठीक है। ये फार्मूला होता है भाज्य बराबर भाजक गुणित भागफल प्लस शेषफल। इस फार्मूला को आपको याद रखना है, यदि आप डिवाइड कर रहे हैं तो आपको चेक करने में बहुत आसान लगेगा, ठीक है। समझ में आया कि कभी भी अगर आप डिवाइड कर रहे हैं किसी भी पॉलिनोमियल्स में, आप मोनोमियल्स का डिवाइड कर रहे हैं या बाइनोमियल्स का डिवाइड कर रहे हैं, तो जैसे आपने डिवाइड किया, अगर आपको लग रहा है कि आपका आंसर गलत है या सही है, थोड़ा आपको डाउट लग रहा है, तो आप चेक कर सकते हैं। चेक करने का तरीका क्या होता है, जो आपको जिसमें आप डिवाइड कर रहे हैं, जिसका डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है, जिसका आप डिवाइड कर रहे हैं इसमें, इसके बाद डिवाइड जो किया है तो जो आपका यहाँ पे आया है और साथ में यहाँ पे जो आया है, ठीक है, यहाँ पे ये जो बचता है इसको बोलते हैं शेषफल यानी कि रिमाइंडर, और यहाँ पे जो आता है इसको बोलते हैं क्वोशेंट यानी कि भागफल, ठीक है, ये भागफल हो गया, और ये हो जाता है हमारा भाजक, ये होता है, और ये हो जाता है भाज्य, यानी कि भाज्य बराबर भाजक। जो यहाँ पे आपका यहाँ पे जो भाजक है, ये भाजक का भागफल में गुणा करते हैं, ये भाजक होता है, यहाँ पे लिख लीजिएगा, ये है भाजक, ये भाजक है, इसको बोलते हैं पूरे को भाज्य, ठीक है, ये होता है भाज्य, ये पूरा भाज्य है, भागफल, भागफल, ये भागफल है, और ये क्या है, शेषफल है, यानी कि भाजक में आपको भागफल का मल्टीप्लाई करना है और शेषफल को जोड़ देना है, तो क्या आ जाएगा आपका, ये भाज्य आ जाएगा। यानी कि भाज्य बराबर भाजक गुणित भागफल प्लस शेषफल। जैसे आप इसको करेंगे तो आपका आंसर ये निकल के आ जाएगा। जब आप इनको पूरे सोल्व कर लेते हैं तो अगर आंसर आपका ये आ गया तो आप कह दीजिएगा कि हाँ हमारा आंसर सही है, हमारी प्रोसेस सही है, ठीक है। तो आप ये वेरीफाई करके चेक कर सकते हैं, किसी भी क्वेश्चन को आपको आंसर देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। I hope कि दोस्तों आपको ये पॉलिनोमियल्स में मोनोमियल्स का डिवाइड कैसे किया जाता है ये समझ में आ गया होगा। अब हम बात कर लेते हैं किसी भी पॉलिनोमियल्स में बाइनोमियल्स का डिवाइड कैसे करते हैं।